आप देखें ग्रीन टीवी यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं सभी दर्शक किसान भाई भाहनों को नमस्कार पूछे अपना सवाल का रिक्रम में हम हमारे दर्शकों के सवालों को आप तक पहुँचाते हैं और उनका उत्तर भी आप तक पहुँचाते हैं जिससे आप भी उसका लाप ले सकें तो पहला ये प्रश्ण आज हम ले रहे हैं वो लाला राम चौधरी जी का है जो सांचोर से जिला जालोर राजस्तान के हैं मक्खी पालन के प्रशिक्षन के बारे में कुछ जानकारी चाहते हैं सबसे पहले तो उनसे जानते हैं कि उनकी क्या विशेश आवशक्ता या जानकारी चाहिए होने उसके बाद उनके प्रश्न का उत्तर देंगे हलो लाला राम जी से बात हो रही है हाँ जी नमस्कार लाला राम जी मैं ग्रीन टीवी से बोल रहा हूँ हाँ जी और आपने मदुमक्खी के प्रिस्टिक्षन के बारे में कुछ हमसे जानकारी चाही थी क्या जानना चाहते हैं सबसे पहले तो लाला राम जी मैं यह बताना चाहता हूं कि जालो और जिले में आम तो पर मदुमक्खी का पालन नहीं होता है क्योंकि मदुमक्खी को हमेशा आसपास में हर्याली चाहिए फूल चाहिए और जैसे रभी की मौसम में तो आपके पास अच्छी खासी सरसों हो जाती है तो सरसों के खेतों में मदुमक्खी का गुजारा हो जाएगा लेकर खरीफ में भी फसले होना चाहिए और इसी तरह गर्मी में भी जायत में भी फसले होनी चाहिए नहीं तो हमें बक से दूसरे इस्तान पर जहां वनस्पती है वहां ले जाने पड़ते हैं तो इस बात का ध्यान रखें जहां तक प्रशिक्षन का सवाल है सबसे पहले छोटी जानकारी तो आपको अपने जिले में ही कृशी विज्ञान केंदर से मिल जाएगी या फिर जो आपका पागवानी विभाग है सरकार का Department of Horticulture उनके साथ मिल जाएगी कि प्रशिक्षन कहां कहां आस पास में हो रहे हैं लेकिन राजस्तान में जो खाधी और विलेज ग्रामोद्योग खाधी ग्रामोद्योग के सांस्ता है शिवदासपुरा जैपूर में वो प्रशिक्षन नेमित रूप से लगाते हैं इसी तरह से National B Board भी है उनके भी प्रशिक्षन होते हैं उनके प्रशिक्षन भी ये लोग करते हैं तो इनके जगे जगे प्रशिक्षन होते हैं राजस्तान में भी कई इनके केंद्रे हैं और अलग-अलग तरह के प्रशिक्षन है एक महा का प्रशिक्षन भी है जो जहां करीब दसमी पास होना चाहिए जिसको प्रशिक्षन लेना है तो वो प्रशिक्षन है इसको certificate course है यह एक माह का, छोटे छोटे courses भी होते हैं, पांस दिन के, दो दिन के, छे दिन के, पंदरा दिन के, एक सबसे बड़ा छे महिने का course भी है, उसमें जो जिन्होंने BSC किया है, उनको लेते हैं, तो उसमें थोड़ा लंबा सारी चीजों की जानकारी होती है, लेकिन जो छोटी प्रारंबिक जानकारी है, वो पंदरा दिन का course होता है, उसमें दसवी तक पढ़ाई किया हुआ जरूर होना चाहिए, उसके बाद अगर पढ़ाई नहीं किया हो, तो पांस दिन का course भी है, जो आम किसान के लिए है, और खास करके, इसके बिमारियां जो आ जाती और रानी मक्ही की देखभाल करने के लिए, इसके लिए भी एक अलग से प्रिशिक्षन है, तो मदु मक्ही पालक में ही अलग-अलग प्रिशिक्षन भी है, तो यहां आप पता करें, कि यह प्रिशिक्षन कब-कब होने वाले हैं, और बक्से भी राजस्तान में मिलते हैं, खाधी ग्राम उद्योग वाले भी बक्से देते हैं और अलवर में खास करके राजस्तान अलवर जिले में इनके कुछ बक्सों के निर्माता हैं वहाँ भी वो बक्से देते हैं तो बक्स आपको प्राप्त हो जाएंगे अगर आप गुजरात से लेना चाहें तो उधर से भी ले सकते हैं क्योंकि आप गुजरात के पास हैं इसलिए धन्यवाद लाला राम जी हम से जोड़ने के लिए और बहुत शुब कामना है आपको